नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, आपको स्वस्थ बनाने के विषय में, आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाने के विषय में। आयल पुल्लिंग रोगों से मुक्ति पाने की अनूठी विधि। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने हमारे YouTube channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल आइकॉन है आप उसके ऊपर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहेगी, जिसे देखकर आप अपने लिए फायदा उठा सकते हैं। तो आइए दोस्तों, अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। मामूली से खर्च में हमेशा स्वस्थ और ऊर्जावान रहने की विधि है आयल पुल्लिंग। मुख के अंदर तेल भरकर कुछ समय तक रखने या चूसने मात्र से अनेकों अनेक रोगों से छुटकारा मिल सकता है। ये बहुत पुरानी आयुर्वेद की चिकित्सा है, जिसको आज सिर्फ कुछ गिने चुने लोग ही जानते हैं। आज पश्चिमी जगत इसको आयल पुल्लिंग थेरेपी के नाम से जानता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। क्या है आयल पुल्लिंग? तेल चूषण विधि, इसको गंडूषकर्म भी कहते हैं। आयल पुल्लिंग शरीर से विषों को निकाल डिटॉक्सिफाई करने की आसान, सरल और सस्ती सी विधि है। छोटे से छोटे, बड़े से बड़े और नए तथा पुराने रोगों से छुटकारा दिलाने में बहुत अहम है ये प्रक्रिया। प्राचीन भारत की अनूठी देन है ये विधि, जिसको आज बहुत कम लोग जानते हैं। ये विधि आज पश्चिमी जगत में बहुत अधिक लोकप्रिय है, मगर दुर्भाग्यपूर्ण है कि भारत के लोग जो इसके जन्मदाता हैं वो इसके बारे में आज नहीं जानते। आज हम आपको इसी से परिचय करवाते हैं, जिससे शरीर विषाक्त तो होगा ही, साथ ही साथ नई ऊर्जा और रोग मुक्त होकर बिल्कुल नया सा अनुभव आप करेंगे। आयल पुल्लिंग को आयुर्वेद में गंडूषकर्म के नाम से जाना जाता है। इस तकनीक पर हाल ही के दिनों में कुछ शोधकर्ताओं ने शोध भी किए हैं और इनके परिणाम इतने सकारात्मक निकले हैं कि आपको भरोसा करना मुश्किल है। कुछ रोगों में तो लाभ महज दो दिनों में ही सामने आ जाता है, जबकि कुछ में एक साल का समय लग जाता है। आमतौर पर फायदे के लिए आयल पुल्लिंग तकनीक को कम से कम लगातार 40 से 50 दिनों तक प्रयोग में लाए जाने की आवश्यकता होती है। दोस्तों, आज आपको इसी विषय पर हम जानकारी दे रहे हैं। आइए जानते हैं आयल पुल्लिंग करने की विधि और इससे होने वाले फायदों के बारे में। सुबह उठने के बाद, मुंह साफ करने के बाद, लेकिन नाश्ते से पहले एक बड़ा चम्मच यानी 10 एम एल सूरजमुखी का तेल या तिल का तेल या मूंगफली का तेल, जो आपको आसानी से मिल जाए। इसको मुंह में भर लेने के बाद मुंह बंद रखकर उसे मुंह में घुमाएं और दांतों से खींचें और ऐसा 15 से 20 मिनट तक करें। अन्य शब्दों में तेल को चबाने की क्रिया करें। चबाते समय ठोड़ी को हिलाएं, घोड़े द्वारा दाना खाने के समान। इससे अच्छी लार बनती है और मुख की झिल्ली के माध्यम से रक्त दोष और विष खींच ले जाते हैं। मुंह में तेल भरकर इस क्रिया को करने से 15 से 20 मिनट में तेल दूषित, पतला और सफेद हो जाता है। तत्पश्चात इस दूषित तेल को थूक दीजिए। दोस्तों, इस प्रयोग में एक सावधानी भी है जिसका आपको पालन करना है। किसी भी हालत में इस जहरीले तेल को निगलना नहीं है, क्योंकि आपके शरीर के सभी दूषित जो कण थे वो इस तेल के अंदर आ चुके हैं जब आप इसको मुंह में घुमाते हैं। इसके बाद मुंह को अच्छी तरह से धो लीजिए और दातुन या दंत मंजन कर लीजिए, क्योंकि आयल पुल्लिंग के बाद शरीर के जहरीले तत्व तेल के साथ मुंह में आ जाते हैं। ये चिकित्सा रोगी को अपने रोग अनुसार दिन में 2 या 3 बार करनी चाहिए। ध्यान रहे, ये करने से पहले पेट खाली ही हो, अर्थात भोजन के पहले ही आपको इसको करना है। भोजन के बाद इसका आपको कोई लाभ नहीं होगा। अब जानते हैं इससे होने वाले लाभों के बारे में। ताजे रोग और प्रारंभिक चिकित्सा काल के संक्रमण 2 से 4 दिन में ही शीघ्रता से ठीक हो जाते हैं, परंतु पुरानी बीमारियां ठीक होने में अधिक समय लग जाता है। अतः चिकित्सा प्रक्रिया छोड़नी नहीं चाहिए। प्रयोग के प्रारंभ में खासकर एक से अधिक रोग वाले रोगी की तकलीफें बढ़ सकती हैं, जैसे शरीर का तापमान बढ़ जाना इत्यादि। ऐसी स्थिति में घबराकर चिकित्सा नहीं छोड़ें, क्योंकि बिना किसी दखल के अपने आप सब ठीक हो जाता है। ऐसे लक्षण इस बात का सूचक हैं कि आपका रोग खत्म हो रहा है और चयापचय बढ़ने से रोगी का स्वास्थ्य सुधार हो रहा है। आयल पुल्लिंग से आपके निरंतर स्वस्थ रहने को तो बल मिलता ही है। इसके अलावा जिन रोगों के ठीक होने का दावा विज्ञान भी करता है, उनमें खास है दांतों की बीमारियां, मसूड़ों से खून का बहना, दांत दर्द, दांतों का पीलापन, पुराने रक्त रोग, छाइयों, झुर्रियां, सिरदर्द, श्वास नली की सूजन, हृदय रोग, गुर्दे और मूत्र संबंधी बीमारियां, पेट, फेफड़े और जिगर के रोग, अस्थि रोग, चर्म रोग, स्नायु रोग, पक्षाघात, अनिद्रा आदि। ये प्रक्रिया कैंसर में भी बहुत अधिक लाभदायक है। आयल पुल्लिंग से विषैले ट्यूमर का बढ़ना रुक जाता है और धीरे-धीरे रोग समाप्त हो जाता है। इसके परिणाम से आंखों के नीचे काले घेरे मिट जाते हैं और रोगों के आक्रमण से पहले वाली ताजगी, स्फूर्ति, शक्ति, स्मरण शक्ति, अच्छी भूख, गहरी नींद स्वाभाविक रूप से आती है। तो दोस्तों, आप भी इस विधि का प्रयोग करके अपने शरीर को स्वस्थ बना सकते हैं, क्योंकि इस विधि का प्रयोग करने में आपको किसी तरह का कोई खर्च भी नहीं करना है, क्योंकि ये सभी तेल आपको आपके घर में ही आसानी से मिल जाएंगे। तो दोस्तों, आप भी इस उपाय का प्रयोग करके अपने आप को स्वस्थ बना सकते हैं और जी सकते हैं स्वस्थ और हेल्थी जीवन, जिससे कि आपको जीवन में कभी भी बीमारियों का सामना न करना पड़े। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।